हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बची हुई दो रोटी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने की रेसिपी। तो हमने ये दो रोटी लिया है और ये बच चुका है। अगर आप एक बार बना लेंगे तो बार बार ऐसे ज़्यादा रोटी बना करके आप इस तरीके से नाश्ता बनाना ज़रूर पसंद करेंगे। तो देख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हम किस तरीके से बनाते हैं। हमने दो रोटी लिया है और ये बच गया है, इसे बासी रोटी भी बोलते हैं और इसको हम ग्रेट करेंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से हम बारीक कर लेते हैं। आप चाहें तो मिक्सी के जार में भी इसको बारीक कर सकते हैं या ऐसे हाथ से भी इसको मसल सकते हैं, क्योंकि ये बची हुई रोटी जो ठंडा होने के बाद
बहुत आसानी से टूटने लगता है। तो आप या तो मिक्सी में इसे बारीक कर सकते हैं या फिर हाथ से मसल सकते हैं, लेकिन हम हाथ से भी आपको दिखाएंगे कितना आसानी से मसल सकता है। इस तरीके से देख सकते हैं कितना अच्छा बारीक हो गया है और ये थोड़ा मोटा मोटा है, तो इसको हम क्या करेंगे, हाथ से ही मसलेंगे। बहुत ही ऐसे सॉफ्ट होता है और आसानी से ये टूट भी जाता है।
सभी रोटी को इसी तरीके से हम बारीक मसल लेते हैं। अगर हल्का फुल्का अगर मोटा भी होगा तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितना कोशिश करें ऐसे अच्छी तरह से एक जैसा कर लें मसल करके। तो ये हमने पूरा मसल लिया है और ये थोड़ा मोटा मोटा भी है। इसमें हम डाल देते हैं प्याज और एक हरी मिर्च डाल देते हैं और इसमें धनिया पत्ता थोड़ा सा ऐड करते हैं और इसमें डाल देते हैं नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसमें जीरा और काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा डाल रहे हैं और इसमें गरम मसाला हम एक चौथाई टीस्पून डाल रहे हैं और ये बॉयल किया हुआ आलू है और इसमें हम कॉर्नफ्लोर एक चम्मच डाल रहे हैं। इससे बाइंडिंग अच्छा होता है और आलू से भी। तो इस तरीके से देख सकते हैं आलू बहुत अच्छा से मसल रहा है। तो आप क्वांटिटी में देख सकते हैं, ऐसे ज़्यादा पानी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो आप थोड़ा ज़्यादा भी आलू डाल सकते हैं। तो अभी हम मसल कर चेक कर लेते हैं, अगर कम लगेगा तो एक दो आलू और हम डाल लेंगे। तो ऐसे हम पूरा मिक्स कर रहे हैं। ये बाइंडिंग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। और थोड़ा सा पानी हम एक टेबल स्पून के आसपास इसमें हम पानी ऐड कर रहे हैं। ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें और कॉर्न फ्लोर थोड़ा सा डालना बहुत ज़रूरी होता है। कॉर्न फ्लोर की जगह आप इसमें मैदा भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से एक आलू हम और ले ले रहे हैं। इससे बहुत अच्छा इस तरीके से बॉल्स बन जाएंगे। तो पूरा अच्छी तरह से सबसे पहले हम मसल लेते हैं और ये हमने बहुत अच्छा से मसल लिया है और छोटा-छोटा इसके बॉल बनाएंगे। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो आपका नाश्ता बहुत अच्छा बनेगा। शाम के टाइम आप इसे बना करके ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी लगता है। तो देख सकते हैं इसी तरीके से हम सारे बॉल्स बना लेते हैं। छोटा-छोटा ही बना रहे हैं, ज़्यादा बड़ा बिल्कुल ना बनाएं।
अगर आप एक बार roti ka nashta बना लेंगे इस तरीके से तो बार बार आप ज़्यादा रोटी बनाएंगे और इस बची हुई रोटी का आप इसी तरीके से नाश्ता बनाएंगे। तो सभी बॉल्स को हमने बना लिया है और ये देख सकते हैं ऑयल बहुत अच्छा से गर्म हो चुका है। गर्म ऑयल में इसमें हम सारे बॉल्स को जितना एक बार आ जाता है उतना डाल देते हैं। एक बार में सभी बॉल्स आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम डाल दे रहे हैं और फ्लेम को हमने मीडियम रखा हुआ है। मीडियम टू लो पर रखें तो अच्छी तरह से ये सीख जाता है, क्योंकि हाई पर रखेंगे तो ऊपर से बहुत अच्छा सीखेगा लेकिन अंदर से कच्चा हो जाएगा। तो इस तरीके से कम फ्लेम करके आप इसको सेकें तो बहुत अच्छा सीख जाएगा। तो ये देख सकते हैं बहुत अच्छा इसका कलर आ गया है। थोड़ा सा और डार्क इसको कर लेते हैं उलट पलट करके, आसानी से ये सीख जाता है। आप पहली बार में भी बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनेगा। और देख सकते हैं बहुत अच्छा हमारा ये रोटी बॉल्स का बहुत अच्छा कलर आ चुका है। अब सभी को हम निकाल लेते हैं और जो ज़्यादा ऑयल है उसको भी हम निकाल लेंगे, क्योंकि ऑयल को हमें कम यूज करना है। तो इस तरीके से सबसे पहले हमने निकाल लिया है और ऑयल को भी हमने कम कर लिया है। इसमें हम प्याज थोड़ा मोटा मोटा काट कर डाल दिए हैं और ये शिमला मिर्च हमने डाला हुआ है एक इसमें, इसको भी हमने इस तरीके से लंबे से काट लिया है और थोड़ा सा एक से दो मिनट इसको हम इस तरीके से चलाते हुए फ्राई कर रहे हैं। ज़्यादा ये डार्क नहीं करना है, एक से दो मिनट रखना है। इसमें एक ग्रीन चिली हम डाल देते हैं हाफ हाफ काट करके और इसमें हम डाल देते हैं कुछ बहुत ही हल्के फुल्के मसाले ऐड करने वाले हैं जिससे बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो इसमें हम डाल रहे हैं रेड चिली सॉस और ग्रीन चिली सॉस और इसमें हम डाल रहे हैं सोया सॉस और ये है शेजवान चटनी। तो हमने हाफ हाफ चम्मच सभी का यूज किया है और ये हाफ चम्मच हमने विनेगर डाला हुआ है। विनेगर कम डालें, ज़्यादा डालेंगे तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, ज़्यादा खट्टापन आ जाएगा। एक चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर लिया है और इसको हम ऐसे हाफ ग्लास के आसपास इसमें पानी डाल देंगे और इस तरीके से घोल तैयार करेंगे। इसमें लंग्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए और इस तरीके से पतला सा इसका बैटर बना लें और गाढ़ा होने के लिए ग्रेवी के लिए इसमें हम डाल देते हैं। तो इस तरीके से हम चला करके मिक्स करेंगे, बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाता है। देख सकते हैं चलाते हुए कितना आराम से ये जल्दी से ये गाढ़ा हो जा रहा है। और थोड़ा सा नमक इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें इस तरीके से और ये बहुत अच्छा हमारा ये बन चुका है।
लास्ट में ही ये बॉल्स को डालें तो देख सकते हैं बहुत अच्छा ये थिक हो चुका है। अब हम इसमें बॉल्स को डाल देते हैं तो पूरा मिक्स कर लेते हैं।
तो इसे आप जानते होंगे, इसे Manchurian बोलते हैं। तो Manchurian बहुत तरीके से बनाया जाता है, लेकिन आज हमने रोटी का बनाया हुआ है जो बहुत टेस्टी लगता है। इसे कोई नहीं पहचान सकता कि ये बची हुई रोटी का हमने बनाया हुआ है। बहुत टेस्टी लगता है। देख सकते हैं सभी अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं।
अब हम गैस को बंद कर देते हैं और ये हमारा ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसे गरम-गरम आप सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा प्याज इसके ऊपर हम डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा लगता है। तो अब हम सर्व करते हैं और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो ऐसे हम देख एक चम्मच से हम काट कर आपको दिखा रहे हैं कितना टेस्टी लग रहा है, बहुत टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर एक बार आप बना लेंगे ना तो बार-बार ऐसे ही बनाना और खाना पसंद करेंगे।